दोस्तों श्री शिवाय नमस्तभ्याम, हर हर महादेव। दोस्तों देखिए, अगर आपके घर में कोई भी व्यक्ति बहुत ज़्यादा नशा करता है, दारू पीता है, मांस मदिरा का सेवन करता है या फिर किसी गलत संगत में पड़ता जा रहा है, दोस्तों अगर आप लोग उससे बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आपको पूज्य गुरु जी के द्वारा बताया गया ये अचूक उपाय जरूर करना चाहिए। दोस्तों इस उपाय को करने से व्यक्ति गलत संगतों को छोड़ देता है, साथ ही गलत चीज़ों का त्याग कर देता है, मांस मदिरा शराब आदि को त्याग देता है। दोस्तों देखिए, पूज्य गुरु जी ने बहुत ही चमत्कारिक दो उपाय बताए हैं। दोनों उपाय हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, जो काफ़ी सरल भी हैं और काफ़ी चमत्कारिक उपाय हैं। दोस्तों ये उपाय करने से व्यक्ति को नशा से जो है घिन आने लगती है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं गुरु जी के द्वारा बताए गए इन उपायों के बारे में। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तभ्यम जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी जो भी मनोकामना जल्दी से जल्दी महादेव पूरी कर दें। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहला उपाय है। दोस्तों इस उपाय को करने के लिए आपको यहाँ पर जरूरत पड़ेगी एक बेलपत्री की, एक लोटा शुद्ध जल की, जो कि आपको तांबे के पात्र में अपने घर का शुद्ध जल भरना है, ठीक है। उस जल में आपको मात्र एक लौंग डालनी है और एक छोटे से गुड़ का आपको टुकड़ा डाल लेना है, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, जो भी व्यक्ति आपके घर में नशा आदि करता है या फिर आप उसे सुधारना चाहते हैं, किसी गलत संगत में पड़ रहा है, तो उस व्यक्ति के हाथों से उस लोटे को स्पर्श करवा दें। या आप ये भी कर सकते हैं कि घर के सभी सदस्यों से आप इसे स्पर्श करवा लें और फिर अपने घर के पास किसी भी शिव मंदिर में चले जाएं। अब शिव मंदिर में जाकर दोस्तों सबसे पहले आपने जो बेलपत्री ली है उस बेलपत्री को आपको माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर अर्पित करना है, ठीक है। अब देखिए, माता अशोक सुंदरी के स्थान पर जब आप बेलपत्री को अर्पित करेंगे तब आपको माता अशोक सुंदरी से अपने मन की जो भी मनोकामना है उसे आपको बोल देना है। जैसे कि आप अपने घर के किसी सदस्य को सुधारना चाहते हैं या उसके नशे को आप छुड़वाना चाहते हैं तो उस व्यक्ति का नाम और उसका गोत्र बोलकर बेलपत्री को अर्पित करें और उस व्यक्ति को सुधारने के लिए आप माता अशोक सुंदरी से प्रार्थना करें। बेलपत्री अर्पित कर दी। अब देखिए, आपने जो एक लोटा जल लिया था उस एक लोटा जल को आप शिवलिंग के ऊपर श्रमभेश्वर महादेव का नाम लेकर उनका ध्यान करके, ठीक है, आपको धीरे धीरे उस जल को अर्पित करना है। और जब आप जल को अर्पित करें तब आपको कोई खाली पात्र आपको नीचे लगा देना, जहाँ से जलाधारी बहकर नीचे की तरफ जाती है उस जगह पर, उसमें आपको थोड़ा सा जल रोक लेना है, ठीक है। अब आपको जल चढ़ाते आना है ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तभ्यम बोलते हुए, और आपको श्रमभेश्वर महादेव का ही ध्यान करना है, ठीक है। उन्हीं का नाम लेकर आपको जल को चढ़ा देना है। अब देखिए, जो आपने जल रोका था उस जल को आपको अपने घर लेकर चले जाएं और जो भी व्यक्ति नशा आदि करता है उस व्यक्ति को उसमें से थोड़ा सा जल ग्रहण करा दें। अगर वो उस जल को ग्रहण ना करे तो आप उसके पानी में भी इस जल को मिला सकते हैं, ठीक है, या फिर उसके नहाने के पानी में उसे मिक्स कर दें। दोस्तों इस उपाय को करने से व्यक्ति नशे को त्याग देता है और वो सही मार्ग पर चलने लगता है। तो ये तो हो गया दोस्तों पहला उपाय। दूसरा उपाय, इस उपाय को करने के लिए आपको बस यहाँ पर जरूरत पड़ेगी काले तिल की। काले तिल आपको लेने हैं और इन काले तिलों को ले जाकर आप किसी भी शिव मंदिर में शिवलिंग के ऊपर श्रमभेश्वर महादेव का ही ध्यान कर कर, ठीक है, कौन से महादेव? श्रमभेश्वर महादेव, जो कि पूज्य गुरु जी ने बताया, केवल इन्हीं महादेव का आपको ध्यान करके इन उपायों को करना है नशे आदि से मुक्ति पाने के लिए। तो आपको काले तिल को शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है और फिर दो मिनट के लिए शिवलिंग के पास बैठकर आपको ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते रहना है और फिर उन्हीं काले तिल को आप वापस से उठा करके अपने घर ले आए। अब इन काले तिलों को आप उस व्यक्ति की रोटी में या किसी भी खाने की चीज़ में मिलाकर आप रोजाना उसे सुबह के समय थोड़े से काले तिल मिलाकर खिलाते रहें। दोस्तों इस उपाय को करने से भी व्यक्ति बहुत जल्दी नशे आदि को त्याग देता है और वो सही मार्ग पर चलने लगता है और नशे से उसे घृणा होने लगती है। तो अगर आपको दोस्तों पूज्य गुरु जी द्वारा बताए गए जो उपाय अच्छे लगे हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी जो भी मनोकामना है महादेव जल्दी से जल्दी उसे पूरा कर दें।